अब की बार मोदी सरकार 400 के पार, क्या इस बार Loksabha Election के अंदर आ, मोदी बीजेपी सरकार 400 क्रॉस कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, इसके बारे में चर्चा करेंगे। कहां कहां बीजेपी सरकार होने के योग बनते हैं, इसके बारे में चर्चा चर्चा करेंगे। साथ ही साथ देखा जाए तो फरवरी से लेकर जून 2024 तक दो महत्वपूर्ण योग ज्योतिषीय सिद्धांत की दृष्टि से बन रहे हैं, छत्र योग और खरपर योग। ये दो योग बीजेपी के लिए कितने लाभकारी साबित होंगे, इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। जय माता दी, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। और मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं बड़े हॉट टॉपिक पे कि इस बार मोदी सरकार जी 400 से के आंकड़े को पार कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ज्योतिष क्या कहता है इसके बारे में ज्योतिष की रिपोर्ट रिसर्च हम आपके सामने शेयर करेंगे। कहाँ कहाँ बीजेपी जीतने वाली है या बीजेपी की सत्ता रहेगी, इसके बारे में चर्चा करेंगे। कहाँ कहाँ पर और पार्टियों की के योग बनते हैं, इसके बारे में ज्योतिष चर्चा करेंगे। साथ ही साथ प्रधानमंत्री कौन बनेगा, नरेंद्र मोदी जी की कुंडली देखेंगे, ममता बनर्जी की कुंडली, राहुल गांधी जी की कुंडली इस कार्यक्रम में देखने वाले हैं, और Arvindkejriwal जेल से कब रिहा होंगे, इस बारे में भी इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, ये ज्योतिषीय एनालिसिस है, जो इसके जो आंकड़े हैं जो नेट पे उपलब्ध है उसी के अनुसार कुंडली बनाई गई है, उसी के अनुसार षटबल को देखा गया है, उसी के अनुसार केपी सिस्टम को को अप्लाई करके ये आंकड़े निकाले गए हैं। तो ये ये आंकड़े हमें नेट से प्राप्त है। पहले मैं ये आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले किसी भी पार्टी की कुंडली देखने से पहले सबसे पहले हम उनकी कुंडली देख लेते हैं। सबसे पहले बीजेपी की कुंडली देख लेते हैं। तो बीजेपी की कुंडली मिथुन लगन की कुंडली है। साथ ही साथ तृतीय भाव में मंगल, गुरु, राहु और बृहस्पति विराजमान है, शनि विराजमान है, चंद्रमा छठे भाव में बैठे हैं। और इस समय पे बीजेपी की जो कुंडली की दशा चल रही है, क्योंकि वर्तमान समय बड़ा इंपॉर्टेंट है, दशा चल रही है अगस्त 2018 से और अगस्त 2028 तक चंद्रमा की महादशा चल रही है। चंद्रमा के अंदर बुध का अंतर चल रहा है, बुध नवम भाव में केतु के साथ बैठे हैं, यानी केतु आ, कहीं ना कहीं थर्टी परसेंट आप जो चाह रहे हैं उसको उसको कम करने की यहाँ पर चेष्टा करता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि बुध नवम भाव में भद्र योग बना रहा है, यानी जो आप इच्छा चाहते हैं उसकी पूरी उसकी पूर्ण पूरा करने के लिए बुध में ताकत है, लेकिन बुध के साथ में केतु होने से बहुत बार जड़त्व योग भी बन जाता है, यानी कि हम इससे आगे बढ़ ही नहीं रहे, हम यहाँ पर अड़ गए। तो कहीं ना कहीं केतु की वजह से जड़त्व योग बन रहा है। और ये जो भद्र योग, जड़त्व योग जो आपकी कुंडली में, बीजेपी की कुंडली में चल रहा है, वो चलेगा 18 अगस्त 2025 तक। तो ये बीजेपी की कुंडली, आप कांग्रेस की कुंडली देख लेते हैं। कांग्रेस की कुंडली के बारे में चर्चा करें तो धनु लगन की कुंडली है, मंगल जो है उच्च राशि के बैठे हैं, मकर राशि के बैठे हैं द्वितीय स्थान में, और राहु इनके तृतीय स्थान में बैठे हैं, शनि इनके पंचम स्थान में बैठे हैं। वर्तमान में कांग्रेस की जो महादशा चल रही है 2023 से थोड़ा सा इस पिछले साल से दशा अच्छी आ गई है। बुध की दशा चल रही है और 2040 तक रहने वाली है। पहले की तुलना से ये बुध की दशा थोड़ी अच्छी है ऐसा कहा जा सकता है, लेकिन पूर्णतया से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। बुध के अंदर बुध का अंतर चल रहा है। 2 फरवरी 2026 तक बुध महाराज सूर्य के साथ में बैठे हैं, बुध बुध आदित्य योग बना रहे हैं, लेकिन बारहवें भाव में बना रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अभी देखा जाए तो इतनी ज़्यादा भी स्ट्रांग कुंडली कांग्रेस की नहीं हुई है। जब शनि का रोटेशन मेष, वृष, मिथुन राशि में होगा तब कहीं ना कहीं कांग्रेस की पार्टी का वर्चस्व बढ़ता हुआ नजर आएगा। यानी कि जब शनि की आवृत्ति मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि में होगी, यानी दो हज़ार उनतीस से 2032 के बीच में कांग्रेस पार्टी का वर्चस्व बढ़ता हुआ नजर आएगा। ये बुध की दशा जो 2023 से 2040 तक चल रही है, इसको पावर मिलेगा और कहीं ना कहीं सत्ता में वापसी करने के कुछ योग बनते हैं दो हज़ार उनतीस से बत्तीस के बीच में। चलिए, ये तीनों की कुंडली के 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 आंकड़े के अनुसार अब हम एनालिसिस करते हैं कि कहां कहां पर बीजेपी रह सकती है ज्योतिषीय आकलन के अनुसार और कहां कहां नहीं। पहली बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में बीजेपी का बोलबाला रहेगा। बीजेपी को तीन से चार सीट ज्योतिषीय आंकड़ों के अनुसार मिल सकती है। इसी प्रकार से दिल्ली में देखा जाए तो दिल्ली के अंदर सातों सीटों में बीजेपी होती हुई नजर आ रही है, यानी सात सीट बीजेपी को मिल सकती है। इसी प्रकार से उत्तराखंड में देखा जाए तो उत्तराखंड में पांच सीटें, पांच सीटों के अंदर बीजेपी का वर्चस्व बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहां पर कहीं ना कहीं उत्तराखंड के अंदर बीजेपी को को पांच सीट मिल सकती है। इसी प्रकार से यूपी के अंदर देखा जाए तो यूपी के अंदर 80 सीटें, उसके अंदर बीजेपी को 70 से बहत्तर सीटें मिल सकती है ज्योतिषीय आकलन के अनुसार। बिहार के अंदर देखा जाए तो 20 से 22 सीटें मिल सकती है और कुछ गठबंधन करके 30 से 32 सीट तक का आंकड़ा पहुंच सकता है। इसी प्रकार से महाराष्ट्र के अंदर देखा जाए तो 12 15 से और 22 सीट तक बीजेपी को मिल सकती है। एमपी के मध्य प्रदेश के अंदर देखा जाए तो 26 से 28 सीट तक बीजेपी को मिल सकती है। इसी प्रकार से आ, हमने चर्चा करी कि इसी प्रकार से हरियाणा के अंदर देखा जाए तो हरियाणा के अंदर दस सीटों दस सीटें हैं टोटल, तो आठ से नौ सीट बीजेपी को मिल सकती है। इसी प्रकार से राजस्थान में चर्चा करें तो राजस्थान में उन्नीस से तेईस सीटें बीजेपी को मिल सकती है। कांग्रेस भी पहले से बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी प्रकार से झारखंड के अंदर देखा जाए तो 11 से 12 सीट बीजेपी को मिल सकती है और कहीं-कहीं पर दूसरी पार्टी का वर्चस्व भी रहेगा। जैसे पंजाब है तो पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी यानी आपको पाँच से छः सीट मिल सकती है। और यहाँ केरला में अगर देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रेस को बढ़त मिलती हुई नज़र आ रही है, यहाँ पर कांग्रेस को 10 से 15 सीटें मिल सकती है। तो कुल मिला के यदि हम देखें तो एनडीए को मिला के बीजेपी को जो टोटल ज्योतिषीय आकलन के अनुसार जो सीटें नज़र आ रही है वो 301 से लेकर 335 तक तक मिलती हुई नजर आ रही है। अगर इससे ऊपर मिली तो कहीं ना कहीं बीजेपी के ऊपर राम भगवान की कृपा है, प्रभु का आशीष है और प्रभु के आशीष से ये आगे का चमत्कार हो सकता है। ज्योतिषी आकलन के अनुसार 301 से लेकर 335 सीट तक नजर आ रही है और इससे आगे आई तो इष्ट की, हरि की, महादेव की, राम की कृपा बीजेपी वालों के ऊपर है। अब बात कर लेते हैं नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रिय प्रधानमंत्री की कुंडली के अंदर। तो प्रिय प्रधानमंत्री की कुंडली वृश्चिक लगन की कुंडली है। मंगल और चंद्रमा दोनों ही विराजमान है लगन के अंदर, कहीं ना कहीं रोचक योग बना रहे हैं, महालक्ष्मी योग बना रहे हैं। और अभी इनकी मंगल की महादशा चल रही है, जो रोचक योग बना रहे हैं सेनापति मंगल, विजय दिलाता है मंगल। तो कहीं ना कहीं दो हज़ार इक्कीस से लेकर 2028 तक यानी नवंबर 2028 तक मंगल की महादशा चल रही है और मंगल की दश महादशा में मोदी जी को हराने वाला कोई पैदा नहीं हुआ, क्योंकि एक तो मंगल सेनापति का का कारक होता है, सेना का कारक होता है, सेनापति मंगल कहा जाता है, यानी सेना के, के सेना के पति जो होते हैं, सेना के मुख्य अधिकारी जो है वो मंगल देवता है। हनुमान जी को भी इनसे आका जाता है और हनुमान जी और पे जिसकी कृपा हो वो हार ही नहीं सकता। तो कहीं ना कहीं 2021 से 2028 तक मंगल की दशा में विजय सिद्धि योग नजर आता है, शत्रुहंता योग बन रहा है, जिस कारण से विरोधी परास्त होंगे। साथ ही साथ इस समय पे आ, मोदी जी की कुंडली में पांच योग एक्टिव है। पहला रोचक योग इस समय बन रहा है 2024 में, लक्ष्मी योग 2024 में एक्टिव है, बुध आदित्य योग में 2024 में एक्टिव है, यश योग 2024 में योग एक्टिव है और भद्र योग 2024 में एक्टिव है। बृहस्पति का ट्रांजिट भी देखा जाए तो सप्तम भाव में आ रहा है और सप्तम भाव से समसप्तक दृष्टि इनके बृहस्पति को दे रहा है, चंद्रमा को दे रहा है, यानी उसके अपोजिट भाव में बृहस्पति आ जाएंगे और मंगल और चंद्रमा को सप्तम दृष्टि देंगे और बृहस्पति कहीं ना कहीं पद को बढ़ा देता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस बार भी नरेंद्र मोदी जी को हराना इम्पॉसिबल है, पॉसिबल ही नहीं है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री का के मुख्य दावेदार यानी 99% दावेदार नरेंद्र मोदी जी ही बनते। एक परसेंट जो मैंने छोड़ा है वो हरी कृपा है, हरी कृपा चाहे तो हर चीज़ पलट सकती है। साथ ही साथ इनकी दशा में देखा जाए, अंतर के बारे में बात करें तो मंगल में शनि की का अंतर है 30 मई 2025 तक, जो राजनीति के लिए बहुत ही अच्छा है। शनि इनके दसम भाव में शुक्र के साथ बैठे हैं, दिग्बली योग बना रहे हैं, तो यहाँ पर आ, मोदी जी का सपना साकार होता हुआ नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री के मुख्य दावेदार यानी प्रधानमंत्री मोदी जी ही बनने के योग बनते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो आ, मंगल में बुध की दशा यानी 2026-27 थोड़ा मोदी जी की हेल्थ के लिए थोड़ा खराब दशा आ रही है, क्योंकि बुध का अंतर है, बुध अष्टम भाव का स्वामी है और अष्टमेश को थोड़ा दोष लगता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो नरेंद्र मोदी जी की कुंडली में अभी पांच पांच योग एक्टिव है। इसी प्रकार से राहुल गांधी जी की कुंडली देख लेते हैं तो राहुल गांधी जी की कुंडली तुला लगन की कुंडली है, बृहस्पति तुला लगन में ही विराजमान है, यहाँ पर थोड़े कमजोर हो जाते हैं और शनि सप्तम स्थान में बैठे हैं। अब राहु की महादशा 2019 से 2037 तक चल रही है। राहु इनके पंचम भाव में बैठे हैं, राहु भी अच्छा है राहुल गांधी जी का, ऐसा नहीं है कि पंचम में राहु जैकपॉट देता है, विदेश का सुख बढ़ देता है, विदेश के विदेश से इनकम देता है, विदेशी लोगों का साथ देता है, लेकिन देश के लिए ये दशा थोड़ा राहु की जो महादशा होती है, राहु उच्च का होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति को विदेश से बड़ा फायदा होता है। यहाँ पर क्या है कि राहु की महादशा उच्च की है और कहीं ना कहीं देश के अंदर अपना सत्ता जमाना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं राहु यहाँ पर इतना ज़्यादा सहयोग नहीं कर पा रहा है। और राहु के अंदर अभी शनि की महादशा है, शनि की महादशा 15 मार्च 2027 तक चलेगी, यानी राहु में शनि और शनि सप्तम भाव में राहुल गांधी जी की कुंडली में मेष राशि वीक होते हुए बैठा है, यानी पहले की कंपैरिजन कुछ कांग्रेस को बढ़त नजर आ रही है 2024 के चुनाव में। कुछ राहुल गांधी जी के जो प्रयास है वो सफल होते हुए भी नजर आ रहे हैं, लेकिन इनका जो पूर्ण राजनीति का योग है, पूर्ण अच्छा योग है, वो इनका 2027 के बाद से लेकर और 2031-32 तक इनका विपरीत राजयोग बनेगा, इसके अंदर इनका योग बनता है। अब बात करते हैं वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी के क्या प्रधानमंत्री बनने के योग हैं या इनकी कुंडली कैसी है। तो इनकी कुंडली जो नेट से प्राप्त उपलब्ध आंकड़े हैं उसके अनुसार बता रहा हूँ। मेष लगन की कुंडली है, बृहस्पति उच्च के चतुर्थ भाव में बैठे हैं, शनि जो है सप्तम भाव में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं इनकी कुंडली भी बड़ी खास है, क्योंकि इनकी कुंडली में शनि शश योग नाम का योग बना रहा है, जो बहुत महत्वपूर्ण योग है। इनकी कुंडली में केंद्र में सूर्य महाराज बैठे हैं, लेकिन सूर्य महाराज केंद्र त्रिकोण में बैठने के पे कमजोर हो जाते हैं, तो बड़ा पद जैसे प्रधानमंत्री के पद में थोड़ा कमजोरी रहती है, क्योंकि यहाँ के लिए इस बड़े पद के लिए सूर्य का उच्च का होना बहुत ज़रूरी है। जितने भी अभी तक के प्रधानमंत्री बने हैं और जो जितने भी अभी तक के राष्ट्रपति बने हैं, तो उनके अगर आंकड़े उनकी रिसर्च की जाए तो उनका सूर्य बड़ा स्ट्रॉन्ग रहा है। तो यहाँ पर सूर्य स्ट्रॉन्ग नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि सूर्य जिनका स्ट्रांग नहीं है मित्रों तो वो बन नहीं सकते। हरि कृपा सब पे होती है, गुरु की कृपा से कोई भी व्यक्ति बन सकता है, ऐसा नहीं है। कहते हैं ना, मूक बने वाचाल, पंगु चढ़े गिरवर, यानी कि जिस पे हरि की कृपा, राम की कृपा होती है तो गूंगा भी बोल पड़ता है, लंगड़ा भी चल पड़ता है, वो अलग बात है। लेकिन ज्योतिषीय आंकड़े के अनुसार सूर्य यहाँ पर कमजोर है, तो बड़ा पद दिलाने से थोड़ा रोक लगती है। यहाँ पर ममता बनर्जी को माणिक पहनना चाहिए, सूर्य की उपासना करनी चाहिए। खैर, इनकी जो महादशा है 2007 से लेकर 2026 तक शनि की महादशा है। शनि बड़ा स्ट्रांग पड़ रहा है सप्तम भाव में। हाँ, थोड़ा विरोध भी होगा, विरोधाभास भी होगा, थोड़ी टेंशन भी, शनि क्योंकि क्रूर ग्रह है तो टेंशन भी देता है, लेकिन सत्ता में आपको आसीन बनाए रखेगा। शनि के अंदर बृहस्पति के की दशा है, बृहस्पति अप्रैल 2026 तक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर विपरीत राजयोग भी आपका एक्टिव हो रहा है, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ए, थोड़ा स्ट्रगल रहेगा, लेकिन इस बार भी आप ही को चुनाव के अंदर सफलता मिलती हुई नजर आ रही है वेस्ट बंगाल के अंदर। इसी प्रकार से और प्रधानमंत्री की बात है तो उसके लिए सूर्य को आपको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, अभी योग नहीं है। अब बात कर लेते हैं Arvindkejriwal की। तो Arvindkejriwal की अगर कुंडली के अनुसार देखा जाए तो पहले इनकी कुंडली सिंह लगन की कुंडली है जो नेट से प्राप्त है, और गुरु, बुध और शुक्र तीनों ग्रह इनके लगन में बैठे हैं। कहीं ना कहीं सूर्य इनके बारहवें भाव में, मंगल इनके बारहवें भाव में बैठा है। इस समय पे इनकी शनि की महादशा दो अभी अभी आई है, 2024 से आई है और 2043 तक रहेगी। तो कहीं ना कहीं इस वक्त ये जेल में है और इनका जो बंधन योग है वो वो अगर देखा जाए तो शनि के कारण बना है, क्योंकि शनि अगर आप ध्यान से देखेंगे कुंडली में नवम भाव में बैठे हैं, शनि और चंद्रमा का योग है जो ग्रहण दोष बनाता है, यानी व्यक्ति के ऊपर किसी प्रकार का दोषारोपण होता है, कोई आरोप लगता है, लेकिन मेष राशि में बैठने से ये टेम्परेरी फेज पे है, लेकिन ग्रहण दोष तो बन ही रहा है। और शनिदेव इसी साल से आपकी कुंडली में पधारे हैं, यानी शनि की में शनि की महादशा 2 अप्रैल 2027 तक चलेगी। ये थोड़ा खराब है, कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी के आप, आपके चक्कर लगेंगे और कहीं ना कहीं थोड़ा परेशान आप रहेंगे 2024 से लेकर 2027 तक। खैर, अगर हम बात करें कि अर, Arvindkejriwal से कब घर वापस आएंगे तो उसके लिए इनकी अंतर प्रत्यंतर दशा देखनी पड़ेगी, क्योंकि कहा जाता है कि कोई व्यक्ति अगर जेल में है, उसकी दूसरी, चौथी या लाभ भाव की दशा हो तो उसमें व्यक्ति जेल से बाहर आता है और मैंने भी कई कुंडलियों में देखा है कि उस समय पे आते हैं। तो शनि में शनि में बुध का देखा जाए अंतर 26 अप्रैल 2024 से लेकर जून 2024 तक नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो अभी 26 अप्रैल के बाद से लेकर 30 जून तक या तो ये आ जाएंगे, क्योंकि शनि की दशा में एक बार में बहुत बार काम नहीं होता है, एक बार में अपील की सुनवाई नहीं हो पाती है, तो कई बार आपको अपील करनी पड़ेगी। पहली चीज़ मैं ये बता दूं, एक बार में सफलता नहीं मिलेगी, शनि कमजोर है। और 26 अप्रैल 2024 से लेकर जून तक आपके बाहर आने के योग है, या फिर सितंबर के बाद आप बाहर आएंगे, ऐसा योग नजर आ रहा है। और 1 मई 2024 को Arvindkejriwal की कुंडली के अंदर देखा जाए तो बृहस्पति का जो ट्रांजिट है आपके टेंथ हाउस में बैठा है, तो कहीं ना कहीं सत्ता का लाभ अभी भी आपको दे रहा है, लेकिन टेम्परेरी फेज पे दे रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो लिटिगेशन, थोड़ा परेशानी आपको रह सकती है। 2027 तक आपको आ, के ऊपर ग्रहण दोष बना है, लेकिन जेल से बाहर आने की बात है तो मैंने आपको स्पष्ट कर दिया है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।